Hello students, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के अंतर्गत आने वाले पहलवान गुरुदीन महिला महाविद्यालय की इतिहास विभाग अध्यक्ष मैं साधना नागल एक बार फिर इतिहास का एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हुई हूँ। यह वीडियो आपके सिलेबस से संबंधित है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अपनी स्टडी को नियमित रखने के लिए पहलवान गुरुदीन के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस वीडियो में मैं आपको भारत में पुर्तगाली शक्ति का उदय के बारे में बताऊंगी। भारत में पुर्तगाली शक्ति का उदय। पुर्तगाली नाविक वास्को डिगामा 20 मई चौदह ईस्वी को कालीकट पहुंचा। पश्चिमी तट पर कालीकट भारत का प्रमुख व्यापारिक बंदरगाह था। वास्को डिगामा का कालीकट के राजा जमोरिन ने स्वागत किया और उसे तटीय क्षेत्रों के हिंदू सरदारों से भी प्रोत्साहन व सहयोग प्राप्त हुआ। तीन महीने बाद भारतीय वस्तुओं से लदे हुए जहाजों के साथ वास्को डिगामा पुर्तगाल वापस गया। यद्यपि राजा और उसके सरदारों ने उसका स्वागत किया था। अरब व्यापारियों ने उसका विरोध किया और व्यापार में बाधाएं उत्पन्न की। इस व्यापार पर उनका एकाधिकार था और वे इस एकाधिकार को बनाए रखना चाहते थे, लेकिन पुर्तगालियों ने यह एकाधिकार उनसे छीन लिया और अरब सागर पर पुर्तगालियों की सत्ता स्थापित हो गई। पुर्तगाली शक्ति की स्थापना एवं विस्तार। वास्को डिगामा की सफलता से उत्साहित होकर पुर्तगाल के शासक ने अल्वारेज कब्राल के नेतृत्व में एक शक्तिशाली जहाजी बेड़ा भारत भेजा, जो 1500 ईस्वी में कालीकट पहुंचा। वह वास्को डिगामा के समान सफल कूटनीतिज्ञ नहीं था, अतः शीघ्र ही जमोरिन से उसके संबंध खराब हो गए। यह कटुता इतनी बढ़ गई कि कब्राल ने एक संघर्ष में कालीकट पर बम वर्षा की। इसके बाद उसे कालीकट से भागना पड़ा। 1502 ईस्वी में वास्को डिगामा भारत में पुनः आया। उसके साथ 20 जहाजों का बेड़ा आया था। वास्को डिगामा ने जमोरिन से अरबों को निकालने के लिए कहा, लेकिन जमोरिन ने यह स्वीकार नहीं किया। उसने जमोरिन के शत्रु कोचीन के राजा से मित्रता की और एक नाविक संघर्ष में अरबों को परास्त किया। अब अरबों ने जमोरिन को पुर्तगालियों के विरुद्ध सैनिक कार्रवाई के लिए उकसाया, लेकिन वास्को डिगामा ने उसे भी पराजित कर दिया। इस विजय के फलस्वरूप वास्को डिगामा ने कालीकट, कोचीन और कन्नानोर में अपने व्यापारिक केंद्र स्थापित किए। 1505 ईस्वी में उन्होंने वार्षिक अभियान की नीति को त्याग दिया और एक नियमित तथा स्थायी नीति की स्थापना की। इसके लिए आवश्यक था कि लाल सागर तथा पूर्वी अफ्रीका के तट पर अरबों की शक्ति नष्ट कर दी जाए।
मालाबार तट पर स्थायी रूप से पुर्तगाली शक्ति की स्थापना की जाए और वहाँ एक वायसराय नियुक्त किया जाए। फ्रांसिस्को अल्मीडा 1505 से 1509 ईस्वी तक। इस नीति को क्रियान्वित करने के लिए फ्रांसिस्को अल्मीडा को भारत में पुर्तगाली वायसराय नियुक्त किया गया। वह भारत में पुर्तगाली अधिकृत क्षेत्र बढ़ाने की अपेक्षा जल शक्ति को बढ़ाना अधिक उपयुक्त समझता था। उसकी नीति को नीले सागर की नीति, ब्लू वाटर पॉलिसी कहा गया है। 1506 ईस्वी अल्मीडा ने अरब जहाजों को नष्ट कर दिया। इसके बाद लाल सागर के मुहाने पर सुकोत्रा पर अधिकार कर लिया। वर्ष 1509 ईस्वी में मिस्र के जहाजी बेड़े के साथ युद्ध में यह अपने पुत्र सहित मारा गया। अल्बुकर्क 1509 से 1515 ईस्वी। अल्मीडा के बाद अल्बुकर्क पुर्तगाली बस्तियों का गवर्नर नियुक्त हुआ। उसके शासनकाल में पुर्तगालियों ने पूर्व में साम्राज्य स्थापित करने में सफलता प्राप्त की। अल्बुकर्क एक महान विजेता तथा प्रशासक था। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक अल्बुकर्क था। इस समय पुर्तगाली शक्ति का केंद्र कोचीन था, जो स्थानीय राजा के अधिकार में था। अतः कोचीन में पुर्तगाली शक्ति सुरक्षित नहीं थी। 1510 ईस्वी में दो वर्षों के संघर्ष के बाद उसने बीजापुर सुल्तान से गोवा छीन लिया। उसने गोवा को पुर्तगाली शक्ति का केंद्र बनाया। 1511 ईस्वी में मलक्का पर अधिकार कर लिया, जो अरबों के नियंत्रण में था। 1512 ईस्वी में अल्बुकर्क ने बीजापुर के सुल्तान से बनस्तेरिम छीन लिया। यह स्थान गोवा की सुरक्षा के लिए आवश्यक था। लाल सागर में अरबों की शक्ति दुर्बल करने के लिए उसने अदन पर अधिकार करने के लिए आक्रमण किया, लेकिन इसमें सफल नहीं हो पाया। उसने ओमुर्ज पर अधिकार कर लिया और वहां एक शक्तिशाली दुर्ग का निर्माण कराया, जिससे फारस की खाड़ी पर पुर्तगाली नियंत्रण स्थापित हो गया। 1515 ईस्वी में अल्बुकर्क की गोवा में मृत्यु हो गई। पुर्तगाली इतिहासकारों ने उसे महान कहा है। परवर्ती पुर्तगाली वायसराय अल्बुकर्क के बाद पुर्तगाली वायसराय निनो डी कुन्हा का नाम महत्वपूर्ण है। वह पंद्रह ईस्वी से 1538 ईस्वी तक पुर्तगाली प्रदेशों का शासक रहा। 1530 ईस्वी में उसने कोचीन के स्थान पर गोवा को मुख्यालय बनाया। कुन्हा के काल में पुर्तगालियों ने बंगाल के हुबली नामक स्थान पर अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया। 1538 ईस्वी में गार्बिया डी नोरान्हा पुर्तगाली उपनिवेशों का वायसराय नियुक्त होकर आया। उसने तुर्की जहाजी बेड़ों को पराजित किया, जिसने द्वीप पर घेरा डाल दिया था। इसके बाद उसने बहादुर शाह के उत्तराधिकारी से संधि करके द्वीप को स्थायी रूप से पुर्तगाली अधिकार में ले लिया। पंद्रह ईस्वी में पुर्तगालियों ने दमन को भी अधिकृत कर लिया। पश्चिमी तट पर सालसीट और चोल, कोरोमंडल तट पर सेंट थाम और बंगाल में हुबली उनके अधिकार में था। वस्तुतः पंद्रह ईस्वी में उनकी शक्ति चरम सीमा पर थी।